वीडियो दिखने के लिए सब्सक्राइब करें जनसत्ता.com बेल आइकन दबा कर पाएं लेटिस्ट नोडिफिकेशन्स नमस्कार स्वागत आपका जनसत्ता पर मैं हूँ आपके साथ अंचिका साड़ा दिन था 25 जून और साल था 1975 आधी रात को राष्टपती फक्रुदीन अली एहमत ने इमरजेंसी लागू करने की सरकार के प्रस्ताव को हरी जन्डी दे दी 26 जून के सुबै औल इंडिया रेडियो पर एक खोशना हुई जिसमें कहा गया था कि भाईयों और बहनों राष्टपती जी ने अपातकाल की खोशना कर दी है लेकिन इससे समाने लोगों को डरने की जरूरत नहीं है ये आवाज किसी और की नहीं बलकि खुद इंडरा गांधी की थी अगले सुबह अखबार ना निकल सके इसके लिए आधी रात में ही बहदूर शाह जफर मार्क स्थित अखबारों के दफ्तरों की बिजली काट दी गई थी इमर्जन्सी की घोषना होने के बाद विपक्ष के बड़े नेताओं को आधी रात को ही गिरफतार कर लिया गया था कॉंग्रेस को आज भी इंडरा गांधी की इस फैसले के लिए दूसरी पार्टियां कोस्ती रहती है लेकिन इमर्जन्सी लगाने की योजना खुद इंडरा गांधी की नहीं थी अब आप यह सोच रहे होंगे तो फिर किसने इंडरा गांधी को इमर्जन्सी लगाने की सलाह दी कौन था इमर्जन्सी की पीछे का मास्टर माइन इस सवाल का जवाब आपको मिलेगा जनसत्ता के इस किस्से में इमर्जेंसी के बारे में आज की पीड़ी बहुत कम कुछ जानती है जिस वक्त देश में इमर्जेंसी लागू हुई थी उस समय इंद्रा गांधी देश की प्रधान मंत्री थी इंद्रा गांधी को इमिर्जेंसी का आइडिया देने वाले शक्स का नाम था सिधार्थ शंकर रे सिधार्थ शंकर रे पश्चिम बंगाल के ततकालिन मुख्यमंत्री हुआ करते थे इस बात का खुलासा खुद इंद्रा गांधी की निजी सचीव आरके धवन ने किया इंडियन एक्सप्रेस के आईडिया एक्सचेंज प्रोग्राम में आरके धवन ने इमर्जेंसी से जुड़े कई सवालों के जवाब दे बाचित के दोरान उन्होंने बताया इंद्रा गांधी के दिमाग में तो इमर्जेंसी थी ही नहीं उन्हें ये आइडिया देने वाला कोई और था दरसल इसके पीछे पूर्व नोकरशाह और पश्चिम मंगाल के ततकालिन मुख्यमंत्री सिधार्थ शंकर रे थे धवन ने बताया था कि SS रे नहीं इंद्रा गांदी को ये बात विस्तार से समझाई थी कि समिधान के जरिये इमर्जेंसी घोशित की जा सकती है उन्होंने इंद्रा गांदी से पहले इस समंध में राष्टपती से भी बात कर ली थी शाम में इंद्रा गांदी SS रे और आरके धहन के साथ राष्टपती फकरुदिन अली एहमत के पास पहुँची इंद्रा गांदी राष्टपती एहमत से ये जानना चाहती थी कि रे ने उनसे क्या कहा है साथ ही क्या वे उनसे सहमत हैं इस पर राष्टपती ने सहमती जताते हुए SS रे से इमर्जेंसी का मसोधा तयार करने के लिए कहा मशूर लेखी का उमा वासुदेव ने अपनी किताब में SS रे के हवाले से लिखा जून की शाम में अपातकाल लगाने सबंदी राष्टपती को भेजे जाने वाला पत्र प्रधानमंद्री आवास पर तयार हो रहा था जिसमें राष्टपती को अपातकाल को मंजूरी देने का सुझाओ था पत्र में दो पंक्तिया ही तयार करनी थी जिसे प्रधानमंद्री गांधी पहले पड़ती और फिर राष्टपती के पास उसे भेजा जाता तब इंद्रा गांधी के छोटे बेटे संजय गांधी बार बार पूछते थे कि इसमें इतना समय क्यों लग रहा है दरसल इंद्रा गांधी और उनके छोटे बेटे संजय गांधी ने देश में अपातकाल लगाने की तयारी पहले से ही कर ली थी इसके अलावा इंद्रा गांधी के सहायक आरके धवन और संजर गांधी ने मिलकर रातो रात उन लोगों की लिस्ट बनाई जिने गिरफतार करना था 25 जून की आधी रात में इंद्रा गांधी ने अपने खास रक्स को राष्टपती के पास आपातकाल के कागजात पर दस्तकत करने के लिए भेजा दूसरी तरफ आईटियो स्थित गांधी शांती प्रतिस्थान से सोतेवे जैप्रकाश नारायन को गिरफतार कर लिया गया देश में इमर्जेंसी का कड़ा विरोध हुआ इमर्जेंसी के बाद चुनाव हुए और इंद्रा चुनाव हार गई उस वक्त इंद्रा को इमर्जेंसी की सलाह देने वाले एसेस रे ने ही इंद्रा के खिलाफ बयान दिया धवन ने बताया कि एसेस रे की सलाह मानने की कारण ही इंद्रा परिशानियों में फसी थी अगर इंद्रा धवन की बाद ध्यान से सुनती तो उन्हें इस तरह की परिशानी का सामना नहीं करना पड़ता इमरजेंसी के बाद जांच के लिए शाह आयोग का गठन किया गया इस आयोग के सामने सिदार्ट शंकर रे ने इंद्रा की खिलाफ बयान दिया था जिब इंद्रा गांधी आयोग के समक्ष पेश हुई तो SSR भी वहीं मोजूद थे इंद्रा गांधी को देख कर उन्होंने कहा ओ आप तो बिल्कुल ठीक दिखाई दे रही है इस पर इंद्रा का जवाब था आप मुझे फिट रखने के लिए अपना बहतर प्रियास कर रहे हैं धवन के पास SSR के हाथ से लिखा हुआ एक पत्र भी था जिसमें इंद्रा गांधी को पताया गया था कि इमर्जन्सी के दोरान उन्हें क्या कदम उठाने है इस पत्र को जन्वरी 1975 में यानि की इमर्जन्सी लागू होने से ठीक 6 महिने पहले लिखा गया था आरके धवन की माने तो सिधात शंकर रे ने ही इंद्रा को इमर्जन्सी लगाने की सलाह दी थी और साथ ही खुद ही इसके लिए रश्टपती से बात भी कर ली थी लेकिन इमर्जन्सी के बाद वे खुद ही इंद्रा के फैसले की आलोचना करने लगे थी इमर्जन्सी के दोरान प्रेस की स्वतंतरता का बुरी तरह हनन किया गया था जो की वाकई निंदनिय था उस समय सरकार के खिलाफ बोलने की सक्त मना ही थी वो समय भारत के इतिहास के बूरे दोर के रूप में हमेशा याद रखा जाएगा ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और इसी के साथ ही सब्सक्राइब करने जनसत्ता को